बात करते हैं अब करक राशी की चंद्रमा करक राशी से दूसरे घर में गोचर कर रहा है और करक राशी का स्वामी भी स्वायम चंद्रमा ही है परिवार को लेकर जो मन में चिंता है वो दूर होगी प्रापर्टी में निवेश के योग आपके लिए बने हुए हैं भी आलोचना नहीं करनी चाहिए और अगर आपको कुछ बात कहनी ही है तो उस बात को ना कहें जो दूसरों को अच्छी ना लगे, कम से कम उनके सामने तो ना कहें, समय अनुकूल है, मान सम्मान को बढ़ाने वाला है, यदि आप प्रापर्टी में निवेश करने का मन बना र हैगा, आपको लाब होगा